हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं दीपक और आप देख रहे हो DipakShelar यूट्यूब चैनल को। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को credit card का बिलिंग साइकिल समझाने की कोशिश करूंगा। हालांकि दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा 2017 से मैं credit card यूज़ कर रहा हूँ, लगभग चार साल का एक्सपीरियंस मेरे पास है credit card को मैनेज करने का। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा लगभग 270 से ज़्यादा पेमेंट मैं आज के दिन तक यहाँ पे credit card से कर चुका हूँ और सारे के सारे ऑन टाइम पेमेंट में। आज तक मैंने एक भी यहाँ पे ईएमआई या फिर एक भी पेमेंट बाउंस नहीं किया। दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पे इस वीडियो में पूरी तरह से credit card का बिलिंग साइकिल समझाने की कोशिश करूँगा। अगर आप लोग सोचते हो कि बिलिंग साइकिल समझने की कुछ भी ज़रूरत नहीं, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा आप लोगों को credit card के बारे में जीरो नॉलेज है। आप लोग credit card के बारे में कुछ भी नहीं जानते और यहाँ पे ऐसे ही credit card यूज़ करो, एक दिन आप भारी भरकम बाउंसिंग चार्जेस के नीचे या फिर भारी भरकम यहाँ पे इंटरेस्ट के नीचे दब जाओगे। दोस्तों तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आप लोगों को पूरी बातें यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। सबसे पहले तो हम समझते हैं कि बाबा credit card का बिलिंग साइकिल क्या होता है। दोस्तों एक डेट को आपका credit card का बिल जनरेट होता है और दूसरी डेट होती है आपको credit card का बिल भरने की। यहाँ पे सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा, अगर आप कोई भी credit card लेते हो तो बैंक आपका एक बिल बनाने का डेट सेट करती है, उस डेट को आपका बिल जनरेट होता है और एक डेट यहाँ पे होती है उसके बाद लगभग 16, 17 या फिर 20 दिन के अंदर की, उस डेट को आपको बिल भरना पड़ता है। तो यहाँ पे इसी को बिलिंग साइकिल कहा जाता है। बट आप लोग बोलोगे बाबा ये समझने में क्या लॉजिक है, तो ये चीज़ भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे जानते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, मान लेते हैं कि आपके पास कोई एक credit card है, उसका बिल जनरेट होता है हर महीने के अठारह तारीख को। तो हर महीने के अठारह तारीख को उसका बिल जनरेट होगा। अठारह तारीख से पहले आपने जो कुछ यूज़ किए वो बिल यहाँ पे जनरेट होगा अठारह तारीख को। और यहाँ पे वो बिल डेट भरने का मतलब वो बिल भरने की एक डेट होती है यहाँ पे छः से सात तारीख के आसपास। वो डिपेंड करती है आपके मंथ के ऊपर। मंथ आपका तीस दिन का हो, इकतीस, थर्टी वन डेज का है या फिर अट्ठाईस दिन का है, इस हिसाब से यहाँ पे वो डेट आ जाता है। छः से आठ तारीख के आसपास आपका बिल यहाँ पे आ जा, मतलब भरने की डेट होती है, तो उस समय तक आप लोगों को बिल भरना पड़ता है। अगर आप लोग बिल नहीं भरते तो यहाँ पे आप लोगों को बाउंसिंग चार्जेस लगते हैं, साथ ही साथ आप लोगों को इंटरेस्ट लगता है। और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा credit card का इंटरेस्ट तो आप जानते हो कितना हायर होता है। तो और एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं समझते हैं कि मेरा यहाँ पे credit card का बिलिंग डेट है अठारह तारीख और यहाँ पे मैं उन्नीस तारीख को कोई स्मार्टफोन परचेस कर सकता हूँ, करता हूँ अमेज़ोन से। तो मैंने उन्नीस तारीख को यहाँ पे स्मार्टफोन परचेस किया, तो सात या आठ तारीख को जो बिल आता है उसमें मेरा बिल नहीं आता है, क्योंकि बिल मेरा जनरेट हुआ अठारह तारीख को और मैंने परचेसिंग किया उन्नीस तारीख को। अब ये क्या होगा, नेक्स्ट मंथ के अठारह तारीख को मुझे बिल आएगा, मतलब यहाँ पे यूज़ होगा एक महीना, और उसके बाद बिल भरने के लिए मुझे टाइम पीरियड मिलेगा यहाँ पे लगभग बीस, अठारह से बीस दिन का। मतलब नेक्स्ट महीने के अठारह तारीख को मेरा बिल जनरेट हो जाएगा उस स्मार्टफोन का, और मुझे बिल भरने के लिए टाइम मिल जाएगा, वो टाइम मिल जाएगा ऊपर से और पंद्रह से सोलह या फिर बीस दिन के अंदर का। तो उस समय तक मैं बिल भर सकता हूँ, सात आठ तारीख या फिर छः तारीख जो कुछ डेट होगी उस डेट को मुझे बिल भरना है। मतलब मुझे टोटली फोर्टी फाइव से फिफ्टी डेज यूज़ करने को मिले। बट यहाँ पे हम गलती कैसे करते हैं मैं आप लोगों को बताता हूँ। आपकी बिलिंग डेट होती है अठारह तारीख की और आप शॉपिंग करते हो सत्रह तारीख को। सत्रह तारीख को शॉपिंग करते हो तो नेक्स्ट डे आपका बिल जनरेट हो जाता है। मतलब सत्रह अठारह तारीख से पहले आप दो चार दिन, एक दिन या फिर पाँच दिन कभी भी शॉपिंग करोगे तो अठारह तारीख को आपका बिल तो जनरेट होना है। मतलब इंस्टेंटली एक दो दिन में आपका बिल जनरेट होता है। जैसे बिल जनरेट होता है पंद्रह बीस दिन के अंदर आपका यहाँ पे बिलिंग डेट आ जाता है। तो वो आप लोगों को पता नहीं होता। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि फोर्टी फाइव डेज़ का टाइम पीरियड, फिफ्टी डेज़ का टाइम पीरियड, बट यहाँ पे टाइम पीरियड कितने दिन का मिला, बीस दिन के अंदर का। यहाँ पे आपका पेमेंट बाउंस हो जाएगा, पेमेंट भी बाउंस हो जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे क्या होगा, देखिए यहाँ पे आप लोगों को बाउंसिंग चार्जेस देने पड़ेंगे, एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने पड़ेंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका घाटा। तो ये जो घाटा हुआ वो घाटा किस वजह से हुआ, आपको बिलिंग साइकिल ठीक से पता नहीं था, आपको लगा कि पचास दिन का टाइम पीरियड लगता है या फिर फोर्टी फाइव डेज का टाइम पीरियड लगता है, आपको टाइम पीरियड ठीक से पता नहीं था, इसलिए यहाँ पे ये हो गया। मतलब आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़े या फिर इंटरेस्ट भरना पड़ा। और आप लोगों को बताना चाहूँगा एक्स्ट्रा चार्जेस तो आप दे दोगे, कोई इशू नहीं, बट आपका सिबिल डाउन होगा उसका क्या। अब जैसे आप कोई भी पेमेंट बाउंस करते हो तो आपका सिबिल यहाँ पे डाउन हो जाता है। सिबिल डाउन होगा मतलब यहाँ पे बैंक समझती है, यहाँ पे इन फ्यूचर आप कोई भी credit card लेने जाते हो या फिर कोई भी लोन लेने जाते हो तो बैंक समझती है इससे पहले इसने credit card के पेमेंट बाउंस किए, मतलब यहाँ पे इसको लोन देने से मतलब नहीं है क्योंकि ये टाइम पे कैसे पे कर पाएगा। तो इस चक्कर में आप लोगों को फ्यूचर में लोन भी नहीं मिल पाता। तो ये हो गई यहाँ पे बिलिंग डेट का चक्कर। तो यहाँ पे बिलिंग डेट आपको पता होने के फ़ायदे क्या है या फिर नुकसान क्या है। नुकसान तो आप लोगों को पता चल गया है कि यहाँ पे पेमेंट वगैरह बाउंसिंग हो गए, यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्जेस लगेंगे। तो अब बात करते हैं फ़ायदे की। तो सबसे पहले फ़ायदा कि आप पूरी तरह से टाइम मैनेज करके credit card का पूरी तरह से यहाँ पे यूज़ कर सकते हो और आप लोगों को पचास डे का या फिर फोर्टी फाइव डेज का टाइम पीरियड यूज़ करने को मिलेगा, क्योंकि आपको नॉलेज है बिल कौन से डेट को जनरेट होता है। उसके बाद नेक्स्ट डे अगर आप शॉपिंग करोगे तो फोर्टी फाइव टू या फिर फिफ्टी डेज का टाइम पीरियड तो आपको मिलने वाला है। तो ये सबसे पहला फ़ायदा। दूसरा फ़ायदा, आपका पेमेंट कभी भी बाउंस नहीं होगा। आपको बिलिंग डेट या फिर बिल जनरेट होने का डेट और बिल भरने का डेट आपको पता है तो आपका पेमेंट क्यों बाउंस होगा? बाउंस नहीं होगा तो आपको एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं देंगे, एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं देंगे तो आपका सिबिल स्ट्रांग होगा, आपको पेमेंट ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे दिखेगा ऑन टाइम, तो यहाँ पे आपका सिबिल भी स्ट्रांग होगा। आपका बेनिफिट ये रहेगा इन फ्यूचर आप कोई भी लोन या फिर कार्ड लेने जाओगे तो ईजिली अप्रूवल मिल जाएगा।
रही बात, साथ ही साथ अगर आप लोगों को पता है कि मेरे, मैंने यहाँ पे शॉपिंग की है, मेरा बिल जनरेट हुआ है अठारह को, मैंने शॉपिंग की है उन्नीस को, और मुझे लगता है कि नेक्स्ट महीने के सात तारीख तक मैं यहाँ पे पैसे नहीं भर पाऊँगा, अपने बड़े अमाउंट की शॉपिंग की है। तो यहाँ पे अगर गलती से बाउंस हो जाता है तो बाउंस होने के बाद क्या हो जाएगा, आप लोगों को बाउंसिंग चार्जेस वगैरह, भारी भरकम चार्जेस वगैरह लग जाएंगे। बट अगर आपके पास पैसे ही नहीं है और उसे आप ईएमआई में कन्वर्ट करते हो बिल जनरेट होने से पहले, तो बहुत बार मैंने एक्सपीरियंस लिया है पर्सनली, अगर बिल जनरेट करने के बाद भी बैंक आपको यहाँ पे credit card के पेमेंट को ईएमआई में कन्वर्ट करने का ऑप्शन देती है, बट आप लोगों को उस समय चार्जेस थोड़े से हाई लगते हैं। अगर बिल जनरेट होने से पहले अगर आप ईएमआई में कन्वर्ट करते हो तो आपको चार्जेस थोड़े से कम लगते हैं। मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर बिल जनरेट करने से पहले अगर आप कोई ईएमआई करते हो तो बहुत सारे चांसेस होते हैं कि आपका यहाँ पे जो इंटरेस्ट है वो कम होगा। बट यहाँ पे बिल जनरेट करने के बाद अगर आप यहाँ पे ईएमआई में कन्वर्ट करोगे तो बाईस तेईस परसेंट के हिसाब से आप लोगों को चार्जेस लगेंगे। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, यहाँ पे आप टाइम पे ईएमआई पे कन्वर्ट कर पाओगे, एक इसका फ़ायदा है। तो दोस्तों आपने समझ लिया इस वीडियो में कि credit card का बिलिंग साइकिल क्या होता है और यहाँ पे उसके फ़ायदे पता होने के क्या होते हैं। तो दोस्तों ऐसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो ऐसे वीडियोज़ पाने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं करना है, बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और आगे आने वाली बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। इससे क्या होगा, आप लोगों का प्यार और सपोर्ट मुझ तक पहुंचता रहेगा और यहाँ पे मैं दिल से आपके लिए अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लेकर आने की कोशिश करूँगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।